सुंदर व गोरा चेहरा किसे पसंद नहीं है। यही कारण है कि हम लोग महंगे महंगे ब्यूटी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं। चेहरे को खूबसूरत बनाने, चेहरे के दाग धब्बों को हटाने के लिए। तो किस तरह से अपने हाथ, पैरों, गर्दन में जमे हुए कालेपन को, मैल को तेज़ी से हटाएँ, स्किन को सॉफ्ट बनाएँ, साथ ही साथ रंग को निखारें। आज आपके लिए एक ऐसा बॉडी पैक का वीडियो लेकर आई हूँ दोस्तों, जिसके आगे महंगे महंगे ब्यूटी प्रोडक्ट भी फेल हैं। केवल कुछ ही चीज़ों का इस्तेमाल करके आप अपने रंग को निखार सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है चावल। आप कोई सा भी चावल लें, जो भी चावल आप लोग खाते हैं, आप उस राइस का इस्तेमाल कर सकते हैं। टुकड़ी वाला चावल है, आप वो ले सकते हैं दोस्तों। तो चावल जो होता है, वो एक बहुत ही अच्छा ब्यूटी प्रोडक्ट है दोस्तों। चावल के बारीक बारीक से कण हमारी त्वचा से सारे डेड सेल को रिमूव करते हैं। साथ ही साथ अनचाहे बालों की समस्या से भी आपको छुटकारा मिलेगा। चावल जो होता है दोस्तों, इसके बारीक बारीक कण एक स्क्रब के जैसा काम करते हैं। डेड सेल को, टैनिंग को रिमूव करता है राइस फ्लोर। आजकल तो चावल का आटा आता है मार्केट में, आप चाहें तो वो भी ले सकते हैं, या मेरे जैसे एक मुट्ठी चावल को भिगाकर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। चावल को एक बार मैंने पानी से धो लिया है, फिर इस्तेमाल किया है। अब दो घंटे में चावल अच्छा फूल चुका है। चावल को मैं थोड़ा सा मैंने हाथों से मैश कर लिया है, थोड़ा सा क्रश कर लिया है। वैसे आपको सारी चीज़ों को भी ग्राइंड करना है। दूसरी चीज़ जो इस्तेमाल करूँगी दोस्तों, वो है सोप। आप यहाँ पर कोई भी साबुन ले सकते हैं। ऐसा नहीं कि मैंने वाइट साबुन लिया है, आपको यही लेना है। आप कोई कलर वाला साबुन, कोई भी साबुन, आप पियर्स यूज़ करते हैं, लक्स यूज़ करते हैं, जो भी लेते हैं आप लोग ले सकते हैं। ग्रेटर की मदद से सोप को ग्रेट करना है। दो चम्मच आपको यहाँ पर चाहिए ग्रेटेड सोप, जो कि आपके स्किन में से सारी गंदगी को बाहर निकालेगा। इस बॉडी पैक को चेहरे पर लगाएं, गर्दन पर लगाएं, हाथ पैरों पर लगाएं, अपने पूरे शरीर पर नहाने से पहले आप लगाएं। आपको इसे पूरे शरीर पर लगाना, आप देखेंगे आपकी त्वचा पर जो निखार आएगा, ग्लो आएगा ना, इंस्टेंट ग्लो आएगा। वन फोर्थ टी स्पून इसमें हल्दी ज़रूर डालें। हल्दी मैं यहाँ इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ, कई बार हमारी त्वचा में किसी तरह का कट लग जाता है, कोई फोड़ा फुंसी हो जाता है, तो हल्दी क्या करती है, हल्दी उसे ट्रीट करती है। हल्दी एक औषधि है, एक मेडिसिन है। अब आपको यहाँ पर ग्राइंडिंग जार में सबसे पहले चावल डालना है। यहाँ पर सबसे पहले आप पानी में भिगा हुआ चावल डालें। इस राइस वाटर का इस्तेमाल भी आपको यहाँ पर करना है। राइस वाटर को कभी ना फेंकें। चावल का पानी तो दोस्तों हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन के लिए इतना बेनिफिशियल होता है राइस वाटर। धीरे धीरे ही राइस वाटर और चावल को इस ग्राइंडिंग जार में डालना है और बढ़िया अच्छा इसे सारी चीज़ों को ब्लेंड करना है। इसी में दो बड़ा चम्मच मैंने ग्रेटेड सोप को डाल दिया है। ये देखिए, कुछ इस तरह से साबुन को क्रश करके डाला है और चावल डाला है, साथ ही राइस वाटर चार चम्मच डाला है। बाकी का राइस वाटर मैं बाद में इस्तेमाल करने वाली हूँ। और वन फोर्थ टी स्पून हल्दी ज़रूर डालें। आज भी रंग को गोरा करने के लिए वर वधु को हल्दी वाला उपटन ही लगाया जाता है। पुराने समय से लगाते आ रहे हैं और हल्दी रंग को गोरा करने के लिए सबसे बेस्ट है दोस्तों। चेहरे के सारे निशान दाग धब्बों को दूर करती है और हमारी खूबसूरती में चार चाँद लगाती है। कुछ बूंदें नींबू के रस की ज़रूर डालें। लेमन जूस एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है। नींबू के रस में विटामिन सी होता है। साथ ही साथ लेमन जूस एक नेचुरल ब्लीच का काम करता है। तुरंत ही हमारी त्वचा पर गोरापन लाता है नींबू का रस। कभी भी लेमन जूस को डायरेक्ट नहीं लगाया जाता है। हमेशा लेमन जूस को किसी भी पैक के साथ मिलाकर या थोड़ा डाइल्यूट करके ही लगाया जाता है। ये देखिए, सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं। इन्हें बढ़िया अच्छा अब मैं ब्लेंड करूँगी कुछ इस तरह से। ये देखें ऐसा। और इसे सारी चीज़ें जब ब्लेंड हो जाएँ आपकी दोस्तों, उसके बाद आपको इसे अपने शरीर पर लगाना है। आप इसे थोड़ा ज़्यादा बना के रख सकते हैं, चार पाँच दिन का, बहुत ज़्यादा ना बनाएँ क्योंकि इसमें हमने चावल यूज़ किया है। रोज़ रोज़ हमारे पास टाइम नहीं होता, हम चावल को भिगा रहे हैं, चावल को पीस रहे हैं। एक बार बनाकर रख लें आप, पाँच छः दिन आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, परंतु फ्रीज़ में रखें। नहाने से आधा घंटा पहले जब भी आपको टाइम है, दस मिनट पहले भी आप इसे लगा सकते हैं और पूरे चेहरे पर मसाज करते लगाएँ, क्योंकि इसमें चावल डाला है जिसके कण आपकी त्वचा से सारे डेड सेल को रिमूव करेंगे, आपकी त्वचा को लूज होने नहीं देंगे। एक एंटी एजिंग की तरह काम करेगा ये बॉडी पैक। इसीलिए मैंने कहा चेहरे पर, हाथ पैरों पर, गर्दन पर लगाएँ, सारा मैल निकलेगा क्योंकि साबुन डाला है। नींबू का रस आपकी त्वचा पर गोरापन लाएगा। विटामिन सी हमारे स्किन को हेल्दी बनाता है। हल्दी एक औषधि है, antiseptic, antibacterial, anti inflammatory property होती है हल्दी में। हर तरह के स्किन डिसीज़ को भी ठीक करती है हल्दी। तो मैंने यहाँ पर सारी चीज़ों को चुन कर लिया है, छांट कर लिया है, साथ ही साबुन डाला है। साबुन आपके शरीर में खुशबू लेकर आएगा, आपके मैल पसीने गंदगी को बाहर निकालेगा, धूल मिट्टी को बाहर निकालेगा। अब आप सोच सकते हैं, हम लोग रोज़ साबुन से नहाते हैं, परंतु इस तरह से मेरे बताए हुए इस साबुन वाले पैक को लगाएँगे ना तो कमाल का रिजल्ट मिलेगा। इसमें चावल है, हल्दी है, कितनी सारी पोषक तत्वों की चीज़ें मैंने इसमें डाली है दोस्तों, जो कि आपकी त्वचा के लिए इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब इसे आपको लेना है, पूरे शरीर पर इस तरह से लगाना है। देखिए, मसाज करते हुए लगाना है, ऐसा ना सोचे कि अरे ऐसे ही ब्रश से लगा लें। मसाज करने से चावल के बारीक बारीक कण स्क्रब के जैसे काम करके सारे कालेपन को तेज़ी से हटाएँगे। नींबू का रस, विटामिन सी आपके स्किन को हेल्दी बनाएगा। मैल को काटने में नींबू का रस सबसे ज़्यादा फायदेमंद होता है।
हमारे हाथ पैरों में जो टैनिंग हो गई ना, जो कालापन आ गया है, जो सन की अल्ट्रावायलेट रेज के कारण जो कालेपन की ज़िद्दी परत है, उसे तेज़ी से बाहर निकालेगा। गंदगी, मैल जो प्रदूषण के कारण हो गया है, वो सारी चीज़ें बाहर आएंगी। अपने घुटनों पर, अपने एल्बो पर अच्छी तरह से मसाज करें। खासकर हमारी कोहनी में बहुत जल्दी कालापन आ जाता है। पंद्रह मिनट के बाद ही आपको इसे रिमूव करना है, गर्म पानी से धोना है, या फिर आप नहाने से पहले इसे लगा रहे हैं तो फिर पंद्रह मिनट बाद आप नहा सकते हैं। कमाल का रिजल्ट मिलेगा दोस्तों। अभी मैंने आपको केवल हाथों पर लगाकर दिखाया है, गर्दन, चेहरे पर लगाएं, अपने पैरों के पंजों पर लगाएं। आप देखेंगे कई बार हमारे हाथ पैरों में बहुत ज़्यादा कालापन आ जाता है, हाथ पैरों की त्वचा खूब ही रूखी सूखी हो जाती है। सारे दाग धब्बे चेहरे पर लगाएंगे ना तो चेहरे की झाइयाँ भी दूर होंगी, चेहरे पर रिंकल्स नहीं आएंगे, झुर्रियाँ नहीं आएंगी और लंबे समय तक आप जवां बने रहेंगे। इस बॉडी पैक का इस्तेमाल करने से आप कुछ दिन इसका इस्तेमाल करें, आपको इतना अच्छा रिजल्ट मिलेगा ना दोस्तों, आपकी स्किन बिल्कुल निखरी निखरी गोरी गोरी सी नज़र आएगी। कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और खूबसूरत बनने की चाहत तो हम सब की होती है, खूबसूरत चेहरा सभी को अच्छा लगता है। इसके लिए थोड़ी सी आपको अपने स्किन की केयर करना है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो इस होम रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा। Tips Theatre चैनल को यदि पहली बार देख रहे हैं, इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाइएगा और वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर दे दीजिएगा।